तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, प्लीज़ अपनी कुर्सी की बेटी बांध लीजिए, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ यम्मी टेस्टी और उससे भी ज़्यादा सुपर डुपर हेल्दी वाली pav bhaji की recipe. इसको बिन खाए रहा ना जाए और जो बनाए ढेर सारी तारीफ़ें पाए। pav bhaji एक दुनिया की इकलौती ऐसी चीज़ है जिसको देखकर नहीं, सिर्फ नाम सुनकर भी मुंह में पानी आने लगता है। जब हम इतनी यमी और डिलीशियस pav bhaji घर पे ही बना सकते हैं तो बाहर से क्यों मंगाई जाए। तो फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी डिलीशियस सी सुपर डुपर हेल्दी pav bhaji की recipe. पहले हम तैयारी करेंगे bhaji की, जिसके लिए मैंने गाजर, आलू, शिमला मिर्च और तो कुछ मुझे बीन्स मिल गई थी अपने फ्रिज में पड़ी हुई, तो मैं वो भी डाल रही हूँ। आपको भी जो भी अपने फ्रिज में पड़ी हुई वेजिटेबल्स मिल जाए सारे उठा के इसमें डाल दीजिएगा। ये सारी वेजिटेबल्स को डाल के मैं कुकर में सीटी लगा लूँगी दो से तीन, जब तक हम bhaji के तड़के की तैयारी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने प्याज चॉपर में डाल ली है, थोड़ा सा लहसुन भी डाल लिया है और इसको डाल के हमें कर लेना है चॉप चॉप। और सबसे इंटरेस्टिंग बात तो pav bhaji की ये है कि इसका ओरिजिन मुंबई के महाराष्ट्र में हुआ था और मेरी तरह किन किन लोगों को लगता था कि pav bhaji का ओरिजिन दिल्ली में ही हुआ है, या फिर मैं ही एकलौती आइटम हूँ जिसको यही लगता था कि इसका ओरिजिन दिल्ली में हुआ था। और ये मैं हंसती खेलती नाचते गाते हुए अपना काम करती हुई, वैसे वो खाना ही क्या जो हंसते गाते ना बनाया जाए। और ये मेरे ड्रामे करते करते दो से तीन सीटी भी हमारी लग चुकी है कुकर के अंदर और हमारी वेजिटेबल्स भी गल चुकी है। इसके नीचे गैस बंद कर दूंगी और दूसरी तरफ मैं कढ़ाई रख के तेल तेल डालकर तड़के की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे आपको तड़के के लिए यूज़ करना है अमूल बटर, जिससे हमारी pav bhaji को चार चांद लगने वाले हैं। बटर के साथ साथ आप चाहे तो एक से दो चम्मच तेल भी डाल सकते हैं, इससे क्या होगा आपका बटर जलेगा नहीं। और इसके बाद मैंने डाल लिया यहाँ पे जीरा और प्याज और लहसुन को जो डाल के अच्छे से इसको भून लेना है। उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल लिया शिमला मिर्च और टमाटर को भी डाल के अच्छे से भून लेना है। वीडियो बनाने के चक्कर में मैं इतना खो गई कि गरम गरम कुकर से मेरा हाथ लग गया और मैं जल गई। फिर इसके अंदर हमको ऐड कर लेने हैं हमारे मसाले, जिसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ सबसे पहले नमक, लाल मिर्च और हल्दी का, और हम यहाँ पे यूज़ करने वाले कश्मीरी लाल मिर्च से हमारी pav bhaji के अंदर बहुत ही प्यारी सी रंगत आ जाएगी और देखने में एकदम मार्केट जैसी लगेगी। और बाज़ार वाले लोग तो कश्मीरी लाल मिर्च के साथ साथ फूड कलर का भी इस्तेमाल करते हैं ताकि बहुत ज़्यादा वो आई कैचिंग दिखे उनकी bhaji. पर हम घर में बना रहे हैं तो फुल हेल्दी तरीके से बनाएंगे। अगर आप मार्केट जैसा कलर लाना चाहते हैं इन्हें हेल्दी वे, तो मैं आपको ऑप्शन दूंगी, आप ना सब्जियों के साथ साथ एक चुकंदर भी डाल सकते हैं इसके अंदर, ताकि हमारी bhaji को इसमें इतनी अच्छी रंगत आएगी ना कि वो मार्केट वाले कलर को भी फेल कर देगी। इससे हमारी pav bhaji को अच्छा कलर ही नहीं बल्कि इसमें और ज़्यादा हेल्थी न्यूट्रिशन भी ऐड हो जाएंगे। अब इसमें डाल देनी है सारी कुकर में बॉईल करी हुई हमारी वेजिटेबल्स और डाल के कर देना है इसके अंदर मैश मैश। और जितना अच्छे से आप तड़के के अंदर मसाले और प्याज लहसुन को भूनोगे ना, उतना ही अच्छा फ्लेवर हमारी इस bhaji के अंदर आने वाला है। अब ये सारी वेजिटेबल मैश हो चुकी हैं, देखिए कितना प्यारा रंगत आई है इसके अंदर। आप चाहे तो इसकी कंसिस्टेंसी अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मुझे थोड़ी गाढ़ी लग रही थी इसलिए मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है। अब ये पूरी रेडी हो चुकी है हमारी। दूसरी तरफ मैं अपने pav को भी भून लूँगी, अरे सॉरी सॉरी मतलब सेक लूँगी।
तो मैंने यहाँ पे pav को भी सेक लिया है। pav को सेकने के लिए मैं यहाँ पे अगेन बटर का यूज़ करने वाली हूँ। बटर के साथ साथ आपको और यहाँ पे कंजूसी बिल्कुल नहीं दिखानी, सारा स्वाद इसमें बटर का ही है। और यहाँ पे टिप नंबर वन मेरी ये होगी कि जब आप pav सेक रहे हो तब उसके अंदर थोड़ी सी bhaji बटर के साथ और ऊपर से थोड़ा सा धनिया डाल के सेकिए तो क्या सुंदर दिखेंगे आपके pav और क्या डिलीशियस टेस्ट आने वाला है। pav और bhaji तो हो गई है तैयार। अब इसकी मैंने कर ली है प्लेटिंग और इट्स टाइम टू टेस्ट। और वीडियो में अभी तक बने हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, ताकि मेरे को भी आगे बढ़ने का मौका मिले। और इसका टेस्ट सच में इतना लाजवाब था ना कि आप एक बार खाएंगे तो मार्केट वाले भी भूल जाएंगे।